नमस्कार साथियों, मैं Bikesh kumar एक बार फिर से आप सभी को दिल से स्वागत करता हूं। Dailypractice set का आज यह सोलहवां वीडियो episode है, जिनमें कुल 50 प्रश्नों का संग्रह किया गया है। तो चलते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। आज का पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था, यानी कब अंगीकृत किया गया? अंगीकृत किया गया या स्वीकार किया गया, एक ही बात हुआ। तो यह जो है भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया, अंगीकार अंगीकार किया गया, अंगीकृत किया गया या बनकर तैयार हुआ, यानी बनकर तैयार भी हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगर अंगीकार पूछे या अंगीकृत पूछे या स्वीकार पूछे या बनकर तैयार पूछे तो वो होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। अगर पूछेगा संविधान लागू कब हुआ तो वो होगा 26 जनवरी 1950। इस दिन लागू हुआ था, बाकी सारा खेल इसी दिन हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, रंजीत सिंह अपने शासनकाल के दौरान जो है अनेक विजयी युद्ध लड़े लगे लड़े, उनके द्वारा विजित स्थानों को कालक्रम कीजिए। यानी रंजीत सिंह जो है अपने जीवन काल में जो भी युद्ध जीते लड़े उनका कहता है कालक्रम में सजाने के लिए। तो चलिए इनको सजाते हैं। तो इन इन्होंने जो है लाहौर को 1801 ईस्वी में जीता था और 1799 ईस्वी में इन्होंने शासक बना पंजाब का और 1801 ईस्वी में लाहौर को जीत कर इन्होंने अपना राजधानी लाहौर में बनाया था। उसके बाद है अमृतसर। तो अमृतसर को इन्होंने 1805 ईस्वी में जीता था। और उसके बाद है कांगड़ा। तो कांगड़ा को इन्होंने अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ ग्यारह ईस्वी में जीता था और कश्मीर को 1819 ईस्वी में जीता था, 1819 ईस्वी में। तो देखिए इन्होंने सीरियली ही जीता है, 1801 में लाहौर, 1805 में अमृतसर और कांगड़ा 1811 में और कश्मीर को 1819 में जीता था और इनका मृत्यु अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में हो गया था। यानी यह इतना से इतना ईस्वी तक इनका सेशन है और इनका विजित प्रदेशों का कालक्रम है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। तो अगला प्रश्न है 3 नंबर, देखिए ऑप्शन नंबर ए उसका राइट आंसर होगा। तो अगला प्रश्न है, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो आजीवक संप्रदाय के संस्थापक मखली पुत्र गोसाल थे, ऑप्शन नंबर सी। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन निर्गम उपकरण उपकरण नहीं है? तो निर्गम जो है उपकरण नहीं है, इनमें से पूछ रहा है। तो इंकजेट मुद्रक ये निर्गम उपकरण है, प्लास्टर भी निर्गम है और स्पीकर भी निर्गम है, जबकि प्रकाशित लक्षण अभिज्ञाता यह जो है निर्गम उपकरण नहीं है, बाकी तीनों निर्गम उपकरण है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, वॉलीबॉल की प्रत्येक टीम में यानी प्रत्येक टीम यानी एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी है? तो एक पक्ष में या प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या वॉलीबॉल में छः होती है, जबकि कबड्डी में वाटर पोलो में सात होता है और बेसबॉल में नौ होता है, बेसबॉल और खो खो में नौ होता है, जबकि जिम्नास्टिक में आठ होता है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। आज का अगला प्रश्न है, हाँ अगला प्रश्न है, सी टी बी टी का फुल फॉर्म क्या है? तो सी टी बी टी का जो है फुल फॉर्म वो होता है comprehensive test ban treaty, option number C. C for comprehensive, T for test, B for हो गया बैन और T for treaty, comprehensive test ban treaty. तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाल दिया डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव क्या होगा? तो साथियों आपको पता है कि अगर जल में डिटर्जेंट यानी सर्फ डालते हैं तो वह जो है जल के पृष्ठ तनाव को घटा देते हैं, घटा देते हैं, ऑप्शन नंबर बी होगा। और वह जल के अधिक यानी कि कपड़ों के अधिक जल के अधिक गहराई तक जाते हैं, जिससे कपड़ा को साफ करते हैं बहुत ज़्यादा डिटर्जेंट मिलाने से, क्योंकि उसका पृष्ठ तनाव घटा देता है। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, आरबीआई का मुख्यालय कहाँ है? तो साथियों reserve bank of India RBI, इसका स्थापना जो है वो हुआ था हिल्टन यंग आयोग के द्वारा आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ आरबीआई एक्ट 1934 के अधिनियम के द्वारा हिल्टन यंग आयोग के सिफारिश पर 1 अप्रैल 1935 को।
हुआ था एक अप्रैल 1935 को और इसका मुख्यालय उस समय कोलकाता था, लेकिन पुनः दो चार साल के बाद इसका मुख्यालय मुंबई कर दिया गया, जो कि अभी तक मुंबई में ही है। तो होगा आरबीआई का मुख्यालय मुंबई है और इसका राष्ट्रीयकरण एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, कोबाल्ट साठ, कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पर विकिरण चिकित्सा यथा कैंसर जैसे रोगों में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। तो यह जो है आमतौर पर कैंसर के रोगियों के लिए प्रयुक्त होता है। तो कोबाल्ट साठ में कौन से किरण उत्सर्जित होता है? तो वो होगा गामा किरण, ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, वैदिक युग, वैदिक युग की जो है एक नदी है कुभा या जिसे काबुल बोलते हैं, तो बोलता है इसका स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए। तो साथियों ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप काबुल देख रहे हैं तो आप तो ऐसो भी जो है इसका अफगानिस्तान मार सकते हैं, क्योंकि कुभा या काबुल का स्थान जो है वो अफगानिस्तान है। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, मटर का पौधा क्या है? तो मटर का पौधा ये जो है शाकीय है, यानी कि ये शाक है जिसे हम लोग खाते हैं और ये लतरने वाले हैं। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, जगदीशपुर में स्थापित समानांतर सरकार के प्रमुख निम्न में से कौन थे? तो जगदीशपुर में जो समानांतर सरकार स्थापित हुआ था वो अमर सिंह के नेतृत्व में हुआ था। अमर सिंह के द्वारा स्थापित किया गया था और ये जगदीशपुर के राजा वीर कुंवर सिंह के भाई थे। यह अठारह सौ सत्तावन की घटना है और यह जो है समांतर सरकार स्थापित किया गया था अमर सिंह के द्वारा, लेकिन इसके प्रमुख जो है बनाया गया था हरकिशन सिंह को। यानी जगदीशपुर में समानांतर सरकार जो हुआ बना था अठारह सौ सत्तावन में, इसका प्रमुख था हरकिशन सिंह, जबकि इसे स्थापना का श्रेय दिया जाता है अमर सिंह को। जबकि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 1942 ईस्वी में बलिया में बलिया में जो है समानांतर सरकार की स्थापना किया गया था चित्तू पांडे के द्वारा। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की धुरी है। तो साथियों पृथ्वी जो है अपने धुरी पर झुकी हुई है, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है अपने अक्ष पर, जबकि लंब लंबवृत्तीय अक्ष पर अगर पूछा जाएगा लंबवृत्तीय करके तो वो होगा पृथ्वी जो है साढ़े छियासठ डिग्री झुकी हुई है अपने अक्ष पर लंबवृत्तीय में, और ऐसे पूछा जाएगा अपने अक्ष पर तो साढ़े तेईस डिग्री। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, उत्तर वैदिक काल में किस देवता की सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? तो उत्तर वैदिक काल पूछ रहा है, तो इसमें ये जो था प्रजापति था पहले स्थान पर, क्योंकि वैदिक काल दो भाग में बांटा गया था, एक था ऋग्वैदिक काल और एक था उत्तर वैदिक काल। तो ऋग्वैदिक काल के प्रमुख देवता थे इंद्र। ऋग्वैदिक काल के प्रमुख देवता इंद्र थे, जबकि उत्तर वैदिक काल में इंद्र के स्थान पर प्रजापति का स्थान आ गया था। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, हाल ही में दक्षिण भारत को सुखोई थर्टी एम के आई लड़ाकू विमानों का पहला स्क्वाड्रन मिला, जिसे किस मिसाइल से लैस किया गया? तो ये दक्षिण भारत को जो है सुखोई थर्टी एम के आई लड़ाकू विमान जो मिला, तो उसके बारे में पूछ रहा है। तो यह जो है ब्रह्मोस मिसाइल के द्वारा लैस किया गया था। यह जो है चीनी गतिविधियों के जो नियंत्रण को पाने के लिए किया गया था, क्योंकि वह जो है वो अपने क्षेत्र पे अधिकार करना चाहते थे, इसलिए इन्हीं के गतिविधियों के लिए सुखोई थर्टी एम के आई लड़ाकू विमान तैनात किया गया और यह ब्रह्मोस के द्वारा किया गया था। सन 2020 ईस्वी की यह घटना है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, तुहफात उल मोहउद्दीन, तुहफात उल मोहउद्दीन के लेखक कौन हैं? तो तुहफात उल मोहउद्दीन के लेखक जो हैं वो हैं राजा राम मोहन राय। मेरा ऑप्शन नंबर बी सही होगा, जिन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना भी किया और दयानंद सरस्वती आर्य समाज का स्थापना किया था। काजी नजरुल इस्लाम को विद्रोही कवि के नाम से जाना जाता है और स्वामी विवेकानंद रामकृष्ण मिशन की स्थापना किया अपने गुरु के नाम पर। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासक और नियंत्रण के बारे में विशेष उपबंध है? तो विभिन्न राज्यों के जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन एवं नियंत्रण के बारे में यह पांचवी अनुसूची में दिया गया है। यानी ये घटना जो है पांचवी अनुसूची का है, जबकि छठी अनुसूची में जो है केवल चार राज्यों के जन स्पेशल जो है जनसंख्या के जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में है, और वो चार राज्य हैं मेघालय, देखिए मेरा ट्रिक्स है मैत्री अ मी, ट्रिक्स को लिखता हूँ मैं त्रि अ मी, ये जो है छठी अनुसूची में केवल चार राज्य के जन जनसंख्या को जनजातीय क्षेत्र के लिए स्पेशल जो है प्रशासन दिया गया, वो है मेघालय, तीस त्रि से हो गया त्रिपुरा, आ से हो गया असम और मी से हो गया मिजोरम। यानी ये चार राज्य को छठी अनुसूची के अंतर्गत स्पेशल प्रशासन दिया गया। तो चलते अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कुरियर सेवा से प्रतिस्पर्धा के लिए, कुरियर सेवा से प्रतिस्पर्धा के लिए भारतीय डाक विभाग ने द्रुत डाक सेवा, जिसे बोलते हैं स्पीड पोस्ट सर्विस का आरंभ कब हुआ? तो स्पीड पोस्ट सर्विस का जो है, स्पीड पोस्ट का आरंभ सन उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुआ था। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है ये उन्नीस नंबर कह रहा है डेटा शब्द किस शब्द का बहुवचन है? तो डेटा शब्द जो है किस शब्द का है? तो डेटम का बहुवचन है, ऑप्शन नंबर डी, डेटा शब्द डेटम का बहुवचन है। अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है सूर्यशेखर गांगुली किस खेल के खिलाड़ी हैं? तो सूर्यशेखर गांगुली के बारे में पूछा जा रहा है। तो सूर्यशेखर गांगुली जो है ये प्रसिद्ध शतरंज के खिलाड़ी हैं, ऑप्शन नंबर ए। जबकि सौरव गांगुली वो प्रसिद्ध क्रिकेट के खिलाड़ी हैं, सौरव गांगुली क्रिकेट के खिलाड़ी और ये सूर्यशेखर गांगुली शतरंज के खिलाड़ी। कन्फ्यूजन बिल्कुल भी ना लेना है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है। <clears throat> क्योंकि भारतीय निर्वाचन आयोग का स्थापना 25 जनवरी 1950 ईस्वी को हुआ था, तो इसीलिए राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है। और निर्वाचन आयोग की स्थापना उन 324 अनुच्छेद के द्वारा किया जाता है, राष्ट्रपति के द्वारा। चलते हैं अगले प्रश्न में। तो अगला प्रश्न है, हर्यक वंश के किस शासक को कुनिक भी कहा जाता है? तो हर्यक वंश के वो शासक जो है जिसे कुनिक कहा जाता है वो है अजात शत्रु। हर्यक वंश के अजात शत्रु का उपनाम कुनिक है। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक है? अगर ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक रहे तो हो जाएगा पारा। निम्नलिखित ऑप्शन में जो है ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक पारा ही है, जिनका उपयोग थर्मामीटर में किया जाता है। और अगर विशिष्ट चालकता पूछा जाएगा तो विशिष्ट चालकता में जल का होता है सबसे ज़्यादा विशिष्ट चालकता, वो होता है बयालीस सौ बयालीस सौ किलोग्राम प्रति केल्विन। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, रासायनिक अभिक्रिया में उत्प्रेरक की भूमिका है। तो रासायनिक अभिक्रिया में उत्प्रेरक की भूमिका भूमिका यही रहती है कि वह संकरयन ऊर्जा का उत्पादन करना। उत्प्रेरक संकरयन ऊर्जा की संकनीय संकरयन ऊर्जा में बदलता है कोई भी प्रोडक्ट को। चलते हैं अगले प्रश्न में। पच्चीसवें नंबर का प्रश्न है, सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होता है? तो सौर ऊर्जा जो है यह सूर्य से प्राप्त होता है, ऑप्शन नंबर सी। फिर चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, क्रेडिट कार्ड को अन्य किस नाम से जाना जाता है? क्रेडिट कार्ड को जो है अन्य डेबिट कार्ड या प्लास्टिक मनी के रूप में जाना जाता है, ऑप्शन नंबर डी होगा। फिर चलते हैं अगले प्रश्न में। निम्नलिखित में से किस जिले में उप हिमालय पर्वतीय मृदा का विस्तार पाया जाता है? तो उप हिमालय पर्वपादीय मृदा यह जो है बिहार के पश्चिमी चंपारण वो जिला है जहां पर्वपादीय मृदा का विस्तार पाया जाता है, ऑप्शन बी। तो चलते हैं फिर अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा गुजरती है। तो अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा वह जो है ये कहाँ है, कहाँ से होकर गुजरती है? तो वह गुजरती है 180 डिग्री देशांतर से अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा। जबकि मानक समय पूछा जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय मानक समय, तो वो हो जाएगा ऑप्शन ए 0 डिग्री देशांतर। और भारत का मानक समय होता है साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से वह महानतम कुषाण नेता कौन था जो बौद्ध बन गया? तो वह महान कुषाण शासक जो था बौद्ध बन गया वो था कनिष्क। इन्होंने बौद्ध धर्म ग्रहण किया और इन्होंने बौद्ध धर्म को संरक्षण भी दिया था। तो चलते हैं अगले प्रश्न में, क्योंकि इन्हीं के समय में जो है बौद्ध धर्म का चौथे सभा का आयोजन हुआ था कश्मीर में। चलते हैं अगले, ये अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा जारी घोषणा के अनुसार नए एक रुपये के नोट पर किस, किसके हस्ताक्षर होंगे? तो पहले भी उन्हीं का होता था और अभी भी घोषणा किया है कि उन्हीं का ही होगा, तो वह है भारत के वित्त सचिव। वित्त सचिव का ही एक रुपये के नोट पर हस्ताक्षर होता है, जबकि इससे अधिक के नोट पर आरबीआई के गवर्नर का हस्ताक्षर होता है। तो अगले प्रश्न में चलते हैं। महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित किया? तो महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था नामक जो है एक संस्था थी, ये, ये एक आंदोलन था रामोसी कृषक जत्था, और ये आंदोलन स्थापित किया गया था Vasudev Balwant Phadke, option number C Vasudev Balwant Phadke द्वारा। तो अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने देसी रियासतों को भारतीय संघ का अंग बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की? देसी रियासत जो थी वह भारत के स्वतंत्र होने के पहले लगभग पाँच सौ से भी अधिक थे, छः सौ बासठ थे, ये पाँच सौ बासठ थे। तो पाँच सौ बासठ में जो है भारतीय संघ में इन्हें के अंग में यानी भारतीय संघ में सम्मिलित करने की जिम्मेवारी के लिए जो है वह महत्वपूर्ण अदा किया था सरदार पटेल और वीपी मेनन। इन्हीं दोनों के द्वारा जो है भारतीय संघ में को में रिया, देसी रियासत को मिलाया गया था। रेज, देसी रियासत यानी राजे रजवाड़े उस समय जो थे उसको। और ये ऑप्शन बी होगा। आपको पता है कि तीन ऐसी रियासतें थी जो भारतीय में सम्मिलित नहीं हुआ था। एक था जूनागढ़, एक हैदराबाद, एक जम्मू कश्मीर। तो कश्मीर पर जो है विलय पत्र पर हस्ताक्षर के द्वारा मिलाया गया था। जूनागढ़ को जनमत संग्रह पर आम आदमी के सहमति के द्वारा, जबकि हैदराबाद को ऑपरेशन पोलो के तहत जो है उन्हें भारतीय में पुलिस कार्रवाई के द्वारा मिलाया गया था। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है तैंतीस नंबर प्रश्न श्रृंखला। तो कहता है बेलोड्रम किस खेल से संबंधित है? तो साथियों ये बेलोड्रम जो है यह साइकिलिंग खेल के परिसर है। ऑप्शन नंबर डी होगा। अगले प्रश्न में चलते हैं। जैसे मुक्केबाजी को कहते हैं रिंग, टेनिस को कोर्ट कहते हैं। अगला प्रश्न है, पुलकेशिन प्रथम का बादामी अभिलेख में जो है शक वर्ष अगर चार सौ पैंसठ दिन का दिनांक दिनांकित है, यदि इसे विक्रम विक्रम संवत में दिनांकित करता है तो क्या होगा? तो साथियों शक वर्ष जो है अठहत्तर ईस्वी में प्रारंभ हुआ था और विक्रम संवत अंठावन ईस्वी पूर्व में। यह तो यह बीसी का घटना है यानी ईस्वी पूर्व का, और यह जो है अठहत्तर ईस्वी का घटना है। अगर इन दोनों को अंतर करेंगे तो अंठावन और अठहत्तर तो मेरा आएगा एक सौ छत्तीस, एक सौ छत्तीस आएगा। और एक सौ छत्तीस को चार सौ पैंसठ में अगर ऐड करेंगे चार छः पाँच, तो देखिए मेरा क्या आता है, छः पाँच ग्यारह का एक, बाकी एक है, छः तीन नौ एक दस के ए, दस, छः तीन नौ एक बाकी था ग्यारह वाला, तो हो जाएगा दस के जीरो बाकी एक, चार एक पाँच एक छः, तो छः सौ एक ईस्वी आ गया। तो मेरा ऑप्शन नंबर होगा ए, यानी विक्रम संवत में अगर शक वर्ष जो है चार सौ पैंसठ दिन का है तो विक्रम संवत में यह छः सौ एक दिन का होगा।
चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, किस क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है? तो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार यह विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी से दो लाख का रुपया शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार में विज्ञान के क्षेत्र में दो लाख रुपया मिलता है। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, ध्वनि विज्ञान है तो ये सॉरी एकॉस्टिक विज्ञान है। तो एकॉस्टिक जो है यह विज्ञान यह ध्वनि से संबंधित है। ध्वनि से संबंधित अध्ययन को एकॉस्टिक विज्ञान कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी। फिर चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, प्रथम विधि निर्माता कौन है? तो प्रथम विधि निर्माता जो है वह मनु है, कानून के निर्माता। और जबकि चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु थे। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश की स्थापना किया और सेल्यूकस निकेटर को इन्होंने हराया था। चलते हैं अगले पाँच प्रश्न में। अगला प्रश्न है, वायुयान और रॉकेट बनाने में कौन सी धातु प्रयोग की जाती है? वायुयान और रॉकेट बनाने में एल्यूमिनियम का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि यह हल्की धातु होती है, इसीलिए। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, जेनेटिक्स निम्नलिखित में से किसका अध्ययन है? तो यह जेनेटिक्स जो है अनुवांशिकता और विचरण का अध्ययन है, क्योंकि अनुवांशिकता का अध्ययन ही जेनेटिक्स कहलाता है। चलते हैं अगले प्रश्न में। और अनुवांशिकता के पिता पिता ग्रेगर जोहन मेंडल को कहा जाता है, क्यों क्योंकि इन्होंने अनुवांशिकता के लिए जो है विभिन्न कार्य किए। और अगले प्रश्न है, बोकारो स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से स्थापित हुआ? तो बोकारो स्टील प्लांट यह लौह इस्पात संयंत्र है और यह झारखंड में है और इनका निर्माण जो है तृतीय पंचवर्षीय योजना के द्वारा किया गया था सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में किया गया था। वह यूएसएसआर से, वह रूस के द्वारा किया गया था। और चलते हैं अगले प्रश्न में। जबकि दुर्गापुर जो है यह ब्रिटेन के सहयोग से बना था और राउरकेला जर्मनी के सहयोग से बना था और भिलाई भी रूस के सहयोग से ही बना था। तो अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है, तीऊर एवं ढाका नहर द्वारा किस जिले में सिंचाई होती है? तो तीऊर एवं ढाका नहर है, यह बिहार से संबंधित प्रश्न है। तो यह जो है तीऊर एवं ढाका नहर के द्वारा पूर्वी चंपारण का जो है सिंचाई होता है, पूर्वी चंपारण जिले में। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, पेनाइन यह यूरोप का पर्वत है, जबकि अपलेशियन यह अमेरिका का पर्वत है और अरावली भारत का पर्वत। यानी पेनाइन यूरोप, अपलेशियन अमेरिका और अरावली भारत, यह उदाहरण है। तो यह जो है पुरानी पर्वत का श्रृंखला है अरावली, दुनिया की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला अरावली को कहा गया है और इन्हीं श्रृंखलाओं में से पेनाइन और अपलेशियन है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, आरबीआई ने हाल ही में हाल ही में नकदी संकट से जूझ रहे निजी क्षेत्र के किस बैंक पर रोक लगाते हुए उसके निदेशक मंडल को भंग कर दिया गया? तो आरबीआई ने आरबीआई ने रिजर्व बैंक इंडिया ने हाल ही में यस बैंक को जो है इनके निदेशक मंडल को भंग कर दिया गया था, यह क्योंकि नकदी संकट से जूझ रहा था। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, इंडियन नेशनल कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के संस्थापक एलन ऑक्टेवियन ह्यूम यानी ए ओ ह्यूम थे और इसका स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को किया गया था। और इनके प्रथम अधिवेशन जो हुआ था वो बम्बई में हुआ था, बम्बई में, और इनके अध्यक्षता कर रहे थे व्योमेश चंद्र बनर्जी अठारह सौ पचासी ईस्वी में। यानी स्थापना किया ए ओ ह्यूम और इनके प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किया व्योमेश चंद्र बनर्जी। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में भारत के संविधान के तहत निम्नलिखित में से कौन एक मौलिक अधिकार नहीं है? तो भारतीय संविधान के तहत जो है कौन सा कहता है इनमें से मौलिक अधिकार नहीं है? तो आपको पता है कि मौलिक अधिकार कुल छः हैं। छह प्रकार के भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार वर्तमान में है, लेकिन पहले सात हुआ करता था। तो संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया था और यह जो है इनका वर्णन समता या समानता का अधिकार यह भी है, अनुच्छेद चौदह से अठारह में है। और उसके बाद जो है स्वतंत्रता का अधिकार यह भी है, अनुच्छेद उन्नीस से बाईस में इसका वर्णन है।
अनुच्छेद उन्नीस सौ उन्नीस से बाईस में है। नागरिकता का अधिकार जो है अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में है, जबकि यह मौलिक अधिकार के अंतर्गत नहीं आता है। और शोषण के विरुद्ध अधिकार यह भी मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है, अनुच्छेद तेईस चौबीस में इसका वर्णन है। तो आपको पता है कि 12 से 35 अनुच्छेद तक जो है, 12 से 35 तक मौलिक अधिकार है, तो मेरा 12 के नीचे आ गया है नागरिकता का अधिकार, जो कि मौलिक अधिकार नहीं होगा। चलते हैं अगले प्रश्न में, छियालीस नंबर प्रश्न आज के। तो कहता है ईडन गार्डन अवस्थित है। तो साथियों ईडन गार्डन जो है यह अवस्थित है मुंबई में, ये सॉरी कोलकाता में। ईडन गार्डन जो है यह कोलकाता में है, क्रिकेट स्टेडियम। और जबकि वानखड़े जो है मुंबई में है क्रिकेट स्टेडियम वानखड़े, जबकि फिरोज शाह कोटला नई दिल्ली में है और चेपक स्टेडियम चेन्नई में है। यह सब क्रिकेट के लिए प्रसिद्ध है। तो चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करेंगे? तो श्वेत प्रकाश को नली में पैदा करने के लिए जो है तंतु को गर्म करना पड़ेगा, यानी तंतु को गर्म करके जो है श्वेत प्रकाश को नली में हम पा सकते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है, मिनीमाता रोग किस किस कारण से होता है? तो मिनीमाता रोग जो है यह पारायुक्त जल पीने से होता है, ऑप्शन नंबर ए। जबकि कैडमियम की अधिकता से इटाई इटाई नामक बीमारी होता है। अगले प्रश्न में चलते हैं, उनचासवें नंबर में के प्रश्न में कहता है इस सूची से उस सूची में मिलान करने के लिए। तो अलाई दरवाज़ा जो है दिल्ली का, यह अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया, ये बिल्कुल सही है। और बुलंद दरवाज़ा गुजरात विजय के उपलक्ष्य में किया गया था फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा, ये भी बहुत, ये भी मिला हुआ है। और मोती मस्जिद दो जगह है, एक दिल्ली में है और एक आगरा में। आगरे की मोती मस्जिद का निर्माण शाहजहां द्वारा किया गया और दिल्ली के लाल किले के अंदर जो है मोती मस्जिद, उसका निर्माण औरंगजेब के द्वारा किया गया। यानी एक दो तीन चार ये मेरा सीरियली मिला हुआ ही है। तो चलते हैं आज के आखिरी प्रश्न की ओर। तो आज के अंतिम प्रश्न है, निम्न में से कौन नियत तापी प्राणी है? तो इनमें से कौन नियत तापी प्राणी है? तो व्हेल जो है यह नियत तापी प्राणी है, ऑप्शन नंबर ए। तो आज का ये प्रश्न श्रृंखला खत्म हुआ। मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा प्रश्न श्रृंखला। तो फिर मिलूँगा मैं अगले वीडियो में।